हेलो दोस्तों, welcome back to investment Shiksha YouTube channel. तो देखिए, बेसिक वाली Trading तो सभी करते हैं, अब मैं आपको कुछ एडवांस बताने जा रहा हूँ। ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए जो ऑफिस जाते हैं, जो जॉब करते हैं, जिनके पास टाइम नहीं रहता Trading करने के लिए, तो उनको मैं ए टू जेड पूरा स्विंग की, आप समझ लो कि ये स्विंग की एक मास्टर क्लास है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर लाइक करना और इस वीडियो को पूरा देखना। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ, आपको कभी किसी की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी Swing Trading करने के लिए। तो चलिए, आपको क्या करना है, जैसे सबसे पहले तो बाय सेल सीखो आप, ठीक है। हम इस वीडियो पे चार पांच चीज़ें कवर करेंगे, time frame, sector, fundamentals, buy sell क्या कैसे करना है, हर चीज़ मैं आपको बता दूंगा इस वीडियो पे। इस वीडियो पे आपको लाइक करना है, जिस जो जो भी आपके नज़र में Trading करता है उन सबको ये वीडियो शेयर करनी है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो, ठीक है। तो चलिए, आपको सबसे पहले मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे ले चलता हूँ। पहले बाय करना सिखा देता हूँ क्योंकि मार्केट ऑफ होने वाला है। चलिए, मोबाइल की स्क्रीन आ गई है, आप देख सकते हो 321 हो रहा है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए ये मेरे पास एनटीपीसी का एक ग्राफ खुला हुआ है पीसी पे, यहाँ पे मुझे ये बाय करना है, ठीक है। तो हमको बाय करने के लिए क्या करना है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। मुझे ना अगर ये स्टॉक को बाय करना है 330 के प्राइस पे, ठीक है। आज देखो, आज मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये ईएमए के नीचे है। अगर मुझे ये 330 के प्राइस पे मुझे बाय करना है तो मुझे क्या करना है, यहाँ वॉच लिस्ट पे जाना है, यहाँ पे सर्च करना है एनटीपीसी, ठीक है। ये आप कहीं भी कर सकते हो, ये मैं अभी एंजल पे बता रहा हूँ क्योंकि मुझे आपको ये समझाना है कि जीटीटी ऑर्डर कैसे प्लेस करना है, ठीक है। तो मुझे चाहिए मान लो कि ये स्टॉक जब 330 पे आए तो मुझे ये, मेरा ये बाय हो जाए, ठीक है। ओके, यहाँ पे क्वांटिटी नहीं डालनी है, यहाँ सॉरी यहाँ पे प्राइस नहीं डालना है। मान लो मुझे 20 क्वांटिटी चाहिए, ओके ओके 20 क्वांटिटी ले लेते हैं हम, ठीक है। 6000 के आ रहे हैं। यहाँ पे हमको जीटीटी ऑर्डर पे जाना है और क्या प्लेस करना है, हमको प्राइस सेट करना है, ठीक है। हमको कौन से प्राइस पे चाहिए, 340 के प्राइस पे चाहिए, ठीक है। यहाँ पे परसेंटेज कुछ नहीं करना है, सेट कर देना है। और यहाँ पे लिमिट क्या करना है, अगर 340 के ऊपर चला जाता है 342 के आसपास मुझे बाय हो जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, क्रिएट जीटीटी कर देना है, ठीक है। तो ये करके आपको क्या होगा, यहाँ पे आपको ये पोजीशंस पे कुछ नहीं मिलेगा, आपको सीधा यहाँ देखो ओपन पोजीशन पे कुछ नहीं है, सीधा जीटीटी ऑर्डर लगा है। कहाँ पे लगा है, जब 340 के प्राइस पे जाएगा तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। और ऐसे ही आपको मान लो जैसे मेरे पास कोई स्टॉक है, ठीक है, मेरे इक्विटी पे जाते हैं, यहाँ पे मान लो मेरे पास ये स्टॉक है, एनटीपीसी है मान लो, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपके पास कभी भी आप किसी भी स्टॉक पे पोजीशन बनाते हो तो वहां पे आपको क्या करना है, पहले से सेल पे जाना है और आपको जीटीटी ऑर्डर को प्लेस करके रखना है, ठीक है। कभी भी मार्केट, आप मान लो मेरे पास 25 स्टॉक है, ठीक है, हमको 25 स्टॉक्स को आ, सेल करना है, हम ऑफिस जा रहे हैं, कहीं पे भी हैं, ठीक है। अभी का प्राइस क्या है, 325 चल रहा है, ठीक है। अगर मान लो हमको इसको सेल करना है ओके ओके सेल नहीं, देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, ये जीटीटी ऑर्डर लग रहा है बाय करने के लिए, ठीक है। तो हमको बाय नहीं करना है, हमको stoploss करना है, ठीक है। ओके stoploss लगाना है। ओके जीटीटी ऑर्डर में, जीटीटी ऑर्डर में हमको अगर stoploss लगाना है तो हमको ओसीओ ऑर्डर प्लेस करना होगा, ठीक है। यहाँ पे हम जाएंगे ओसीओ ऑर्डर पे, यहाँ पे सेट करेंगे ओसीओ ऑर्डर पे। अ, देखो अभी ऑटोमेटिक टेन परसेंट नीचे सेलेक्ट हो गया है तो two ninety five, two, uh, two ninety two का आ रहा है। मान लो हमको तीन सौ दस पे सेल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप परसेंटेज देख लो, फोर परसेंट नीचे हो रहा है, ठीक है। और तीन सौ दस, तो यहाँ पे भी हमको ज़्यादा नहीं, अगर कोई स्लिपरेज भी आता है तो थ्री हंड्रेड फाइव पे निकल जाए, ऐसा करके सेट करना है, ठीक है। और दस परसेंट ऊपर का टारगेट सेट कर देना है। तो यहाँ से हमको क्या करना है, क्रिएट जीटीटी ऑर्डर कर देना है, ओके। तो देखो यहाँ पे जीटीटी ऑर्डर क्रिएट हो गया, इसको क्लोज करेंगे तो देखो यहाँ पे ओसीओ ऑर्डर लग गया है, जिसपे हमको एक थ्री हंड्रेड टेन की stoploss है और थ्री हंड्रेड फिफ्टी सेवन का टारगेट प्राइस है। तो कभी भी जब हमारा ये जो पोर्टफोलियो पे ये जो एनटीपीसी पड़ा हुआ है, अगर ये कभी भी थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, कितने का stoploss है हमारा, के ऑर्डर पे जाना है जीटीटी, हाँ थ्री हंड्रेड टेन आता है तो ये एग्जिट हो जाएगा। अभी थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव चल रहा है, और अगर थ्री हंड्रेड फिफ्टी सेवन जाता है तो ये निकल जाएगा। देखो आज इसकी एक्सपायरी क्या दिखा रही है, ये वन ईयर के लिए वैलिडिटी होती है इसकी। आज फेब नाइन है तो, अ, टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के फेब नाइन तक की इसकी वैलिडिटी है। ये कभी भी इसके दोनों के कहीं भी टच होगा तो ये एग्जिट हो जाएगा। ऐसे करके आपको Trading करनी है। बाय करने के लिए भी अगर आपके पास आपको लगता है कि यहाँ पे बाय करना सही नहीं है, पर अगर ये इसके ऊपर निकलता है निकल जाएगा, अगर आपको मौका नहीं मिला बाय करने का, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट भी आप जीटीटी ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। जब भी वो वहाँ पे जाएगा, एक साल के अंदर अंदर उस प्राइस पे जाएगा तो एग्जीक्यूट हो जाएगा, बाय हो जाएगा। उसके बाद आप मैनुअली भी stoploss लगा सकते हो, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन तो आ जाएगा कि आपका ये बाय हो गया। तो ये चीज़ जीरोधा, एंजल, UPSTOX हर जगह है। आपको अगर प्रॉब्लम आएगी आप कमेंट करके बताना, तो मैं अगला वीडियो जीरोधा पे बना दूंगा। तो चलिए ये चीज़ हो गई। अब दूसरे, दूसरी कंडीशन पे Swing Trading में स्टॉक सिलेक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। स्टॉक सिलेक्शन के लिए, स्टॉक सिलेक्शन के लिए मैं आपको बहुत सारी वीडियोस दे चुका हूँ। अगर आपके पास कहीं से भी स्टॉक आते हैं तो उस पर आपको ट्रेड लेने से पहले आपको कुछ चीज़ें ज़रूर याद रखनी है। थोड़ा सा आपको कैंडल्स देखना ज़रूरी है आपको। अगर आपसे आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो थोड़ा सा सीख लेते हैं। देखिए अगर आपको कोई भी स्टॉक, मान लीजिए आपको कोई बोलता है एनटीपीसी बहुत अच्छा स्टॉक है, इस पे हमको बाय करना है, ठीक है। अगर सबसे पहली बात, Swing Trading के लिए आपको सबसे पहले वीकली कैंडल्स देखनी है, उस पर आपको ट्रेंड देखना है, फिर उस पर वन डे के टाइम फ्रेम पे आपको उसमें स्ट्रेटेजी बनानी है और 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको उस स्ट्रेटेजी को एग्जीक्यूट करना है, ठीक है। आप, आपको उस स्ट्रेटेजी पे बाय या सेल करना है उसको देख करके, ठीक है। तो चलिए पहले मैं आपको, जैसे मान लो आपको किसी ने एनटीपीसी दिया है, ठीक है, आपको क्या करना है, पहले वीकली कैंडल ऑन करनी है, ठीक है। वीकली कैंडल पे जाना है, वीकली कैंडल सेलेक्ट करना है। आप कोई भी ईएमए ले लो, आ, आप ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेंटी फोर ले लो, फिफ्टीन इलेवन ले लो, कुछ भी आप ईएमए ले लो, आप कोई भी एक ईएमए लगाओ, ठीक है। मेरा, मेरी, मेरी सेटिंग्स जो मैं प्रेफर करता हूँ ये है ट्वेंटी टू ईएमए और इलेवन ईएमए, ठीक है, इलेवन और जस्ट उसका डबल ट्वेंटी टू ईएमए, ठीक है। और उस पर आप क्या करना, यहाँ पे जाकर स्मूथ मूविंग एवरेजेस सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो देखो आप, ये ब्लैक वाला ट्वेंटी टू ईएमए है और ये ब्लू वाला इलेवन ईएमए है, ठीक है। अभी ये क्या है, वीकली टाइम फ्रेम है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले Swing Trading करने के लिए ट्रेंड देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। ट्रेंड मीन्स ये अप ट्रेंड में होना चाहिए स्टॉक, ठीक है। ये जो ईएमए है ये दोनों, अगर आपका इलेवन ईएमए है तो ये फिफ्टी, ट्वेंटी टू ईएमए के ऊपर ही होना चाहिए और उसकी, उसका डायरेक्शन कुछ ऐसा होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे करके आपको ट्रेंड लेना, जैसे आपको बोल दिया किसी ने कि आपको एनटीपीसी बाय करना है, ठीक है, तो आपको ऐसा करना है, ये अभी इस पे बाय करने का इतना अपॉर्चुनिटी नहीं दिख रहा है, बट अभी मैं आपको समझाता हूँ क्यों देखना है। आपको ये तीन कंफर्मेशन होना बहुत जरूरी है, ठीक है। देखिए ये, ये इलेवन ईएमए है और ये ट्वेंटी टू ईएमए है, तो यहाँ पे ये रिटेस्ट कर रहा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे रिटेस्ट कर रहा है। अब क्या करना आपको, ये वन वीक का हो गया, अब यहाँ पे आपको वन डे का एक बार देखना है, ठीक है, एक बार वन डे पे देखना है। डेली कैंडल्स आएंगी, आपको ईएमए नहीं चेंज करना है, केवल डेली कैंडल्स देखनी है, ठीक है। अभी भी देख लो आप, अगर ये इसको क्रॉस नहीं कर रहा है तो फिर भी आप इस पे एंट्री बना सकते हो। ये आपकी, आपका प्रॉफिट और आपका stoploss अपना मैनेज करके आप यहाँ पे, अगर ये कैंडल अभी भी इलेवन ईएमए ट्वेंटी टू ईएमए के क्रॉस नहीं किया है वन डे के टाइम फ्रेम पे, फिर भी आप कर सकते हो, ठीक है। ये हो गया। फिर इसके बाद अगर आपको एग्जैक्ट में एंट्री करनी है, ठीक है, तो एंट्री करने के लिए भी यही, यही आपको फॉर्मूला देखना है कि थोड़ा सा वेट करना है। जैसे आज मान लो आपको आज ही एंट्री करनी थी तो आज इसमें एंट्री नहीं बनी है, जब तक ये इसको क्रॉस नहीं कर रहा तब तक आप इसमें एंट्री मत करो, ठीक है। आज, आज के दिन अगर आप कहीं पे भी एंट्री करते तो इतना कुछ प्रॉफिट और लॉस, लॉस ही होता, प्रॉफिट नहीं होता। हो सकता है कल ये इसको क्रॉस करके निकले तो आपको एक ही दिन में कुछ परसेंट का प्रॉफिट तो मिलेगा ही, ठीक है। तो आपको ये तीन चीजें करनी है। फिर third important thing swing trading करने के लिए सेक्टर। देखिए आप, आज के दिन निफ्टी बैंक निफ्टी में बहुत ज्यादा सेलिंग आई थी, उसके बाद मार्केट पॉजिटिव हो गया था, ठीक है। पहले देखो आप, ये आज नौ तारीख का डेट है, पहले फर्स्ट हाफ में मार्केट में थोड़ा सा अप गया, उसके बाद सेलिंग आई, ठीक है, फिर उसके बाद अप गया। और सेक्टर्स देखना आपको ज़रूरी है। मान लीजिए आपको कोई सेक्टर आपने उठाया है जिस पे आपको बाइंग करनी है, ठीक है, तो उसके पहले आपको एक बार उसका जो स्टॉक है किस सेक्टर पे आ रहा है उसका चार्ट भी ज़रूर देखना है, ठीक है। अगर उसका चार्ट क्रॉस ओवर में है, मीन्स 11 EMA ऊपर है 22 EMA के, तो आपको एंट्री कर लेनी है, ठीक है। ये था कुछ बेसिक सा, ठीक है। जैसे मान लो आपके पास अभी लोग बोल रहे हैं कि bank Nifty sorry private bank में बहुत ज़्यादा स्कोप दिख रहा है, ठीक है, तो आप देखो, आप यहाँ पे प्राइवेट बैंक में स्कोप है एग्जैक्ट में देखो आप, पहले ये अभी तक बहुत टाइम से डाउन ट्रेंड में था, अभी ये क्रॉस कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे देखो आप क्रॉस कर रहा है, इसके बाद ये अपवर्ड पे जा सकता है, ये अपने हाई को तोड़ती है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है, यहाँ पे सर्च करना है सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस, ठीक है। आपको ये मनी कंट्रोल की वेबसाइट मिलेगी, यहाँ पे आपको बैंक्स पे जाना है और नीचे आपको कहीं प्राइवेट बैंक्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। आपको कोई भी किसी भी बैंक, मान लीजिए आपको यहाँ बैंक्स में गया, ठीक है, ये प्राइवेट बैंक्स थे, देखो आप इसमें से जो अच्छे परफॉर्मिंग स्टॉक्स हैं जैसे एयू फाइनेंस बैंक, इसको पिक करना है आपको, अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है। तो एक बार आपको सेक्टर जरूर देखना है स्टॉक उठाने के साथ, ठीक है। फंडामेंटल्स तो जरूरी होते हैं, बट मैं आपको एक बात बता देता हूँ, Swing Trading करने के लिए फंडामेंटल्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। बस ये है कि प्रॉफिट ग्रोथ होनी चाहिए, लॉस में नहीं होनी चाहिए कंपनी। बट इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है, इंस्टीट्यूशंस की होल्डिंग बढ़ती रहनी चाहिए, ठीक है। मीन्स अच्छे अच्छे बायर्स आए, ज़रूरी नहीं जैसे आप मान लो कि आपको कोई बोलता है कि रिलायंस उठा लो, ठीक है, आपको बोल रहा है कि रिलायंस अच्छा शेयर है, आपको इसमें अच्छा रिटर्न मिलेगा, एच डी एफ सी पे ले लेते, चलो आप एच डी एफ सी काफ़ी अच्छा बैंक है, ठीक है। तो आप देखो ये यहाँ पे बाय करने लायक है क्या, चलो 15 मिनट नहीं वन डे के टाइम फ्रेम पे आते हैं अपन, ठीक है। पहले सबसे पहले आपको एच डी एफ सी खरीदने का बोला, आप क्या करो, कोई भी एम ए सेट रहने दो, वीकली टाइम फ्रेम पे जाओ, देखो आप ये E M A eleven E M A इसको क्रॉस कर चुका है, यहाँ नीचे आ गया है, तो इस पे कोई एंट्री बन ही नहीं रही है, ठीक है। ये ये 15, ये 22 EMA है और ये 11 EMA है, तो ये अगर एक बार इसको क्रॉस कर लिया तो इसमें एंट्री नहीं बन रही है। ये आपने वीकली में देख लिया, चलो आपको लगता है वीकली में देख लिया है, हो सकता है डेली में कुछ अच्छा सा बन रहा हो, तो चलो आप डेली पे चले जाओ। यहाँ पे देखो आप, ये फिर से वही है, डेली की कैंडल में भी अभी भी ये 11 EMA के नीचे ही ट्रेड कर रहा है, 11 EMA के ऊपर नहीं गया, 11 EMA 22 EMA के क्रॉस करने की तो बात ही छोड़ दो आप, ठीक है। अब चलो वन डे पे चले जाओ, अगर आपको मान लो थोड़ा सा ज़्यादा जल्दी स्विंग है आपको, मीन्स आप थोड़े टाइम के लिए बस ट्रेड करना चाह रहे हो, एक हफ्ते दो हफ्ते के लिए बस, तो मीन्स एक दो दिन के लिए, तो चलो आप फाइव सॉरी फिफ्टीन मिनट कर लो आप यहाँ पे, ठीक है। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम भी सफिशियंट है, लोग बोलते हैं one hour time frame swing के लिए, बट मेरे हिसाब से फिफ्टीन मिनट सही है, क्योंकि आ, हम इतने बड़े बड़े स्टॉप लॉसेज और टारगेट नहीं ले सकते हैं, तो हमको 15 मिनट भी काफ़ी है हमारे लिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप 15 मिनट में ये अभी इसके ऊपर क्लोज हुआ है, पर 11 EMA 22 EMA को क्रॉस नहीं किया ये 15 मिनट में भी, है ना। देख लो आप यहाँ पे भी 11 EMA क्रॉस नहीं किया, यहाँ पे भी देखो यहाँ पे किया, तो अभी यहाँ पे एंट्री बनी नहीं रही है, क्योंकि हम पहले की पुराना टाइम टाइम फ्रेम देखेंगे ना, हमको स्विंग करना है, स्विंग में अपवर्ड डायरेक्शन पे ही होना चाहिए, सिर्फ उन्हीं स्टॉक को पिक करना है वीकली टाइम फ्रेम पे जो 11 EMA के ऊपर हो, ठीक है। आपको हमेशा उसी स्टॉक पे फोकस करना है। और एक बात, कभी भी आपका कोई स्टॉक है, मान लीजिए कि वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, चलो ठीक है ये पिक कर लेते हैं, ठीक है, ओके। ये देखो आप वीकली टाइम फ्रेम पे देखो, ये यहाँ से गया, यहाँ पे यहाँ पे इंड्यूसमेंट इसने फॉर्म किया, यहाँ पे यहाँ पे इसने वॉलेटिलिटी दिखाई, ठीक है, यहाँ पे पूरा बायर्स और सेलर्स आए। अभी देखो यहाँ पे से बाइंग हुई है इसमें, ठीक है। अभी देखो कितनी बड़ी कैंडल, वीकली टाइम फ्रेम पे अच्छा स्टॉक था, यहाँ पे अगर आपको कोई सजेस्ट करता तो आप खरीद लेते, ठीक है। अभी वीकली टाइम फ्रेम पे देख लिया, डेली टाइम फ्रेम पे चले जाओ, देखो डेली टाइम फ्रेम पे भी कितना अच्छा स्टॉक है, ठीक है। ये देखो आप पिछले एक दो हफ्ते में मीन्स कितना, एक महीने में दिसंबर से लेके फेब तक में डबल हो गया ये स्टॉक, 300 से 600 आ गया, तो इसमें डेली टाइम फ्रेम पे आ गया। अब देखो आप 15 मिनट पे जाओ, अगर आपको एंट्री बनानी थी तो 15 मिनट पे चेक कर लो कि इसमें एंट्री है कि नहीं है। देखो आप ये यहाँ ओपन हुआ था, उसके बाद डाउनवर्ड्स आया था, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे गया, अभी यहाँ पे हो सकता है कल ये ऊपर की ओर चला जाए, अभी आप बाइंग कर लो, तो अभी भी ये ठीक है, क्योंकि देखो आप यहाँ पे भी इसने क्रॉस नहीं किया था एक दिन पहले, ठीक है, दो दिन पहले, छः छः को नहीं किया, सात को नहीं किया, आठ को नहीं किया, जाता गया ऊपर, आप बना लो एंट्री। तो आपको ऐसा करना है, ठीक है। Swing Trading करने के लिए ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको इस वीडियो में सब सिखा दिया, बाइंग कैसे करनी है, फंडामेंटल्स, आपको फंडामेंटल्स वगैरह देखना है तो फंडामेंटल्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है लॉन्ग टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, बट अगर आपको Swing Trading में प्रॉफिटेबल बनना है, मेरे साथ Trading करनी है, या आपको आपके पास chartink की वेबसाइट है, आप chartink से स्टॉक निकाल रहे हो, कहीं से निकाल रहे हो, आपको लग रहा है कि Swing Trading में पैसे बन रहे हैं, तो आपको इस प्रकार से Trading करनी है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और जो भी लोग trading Swing Trading कर रहे हैं आप उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करना। Thank you for watching.